रूस से नहीं बनी बात, लेकिन UAE में भारत को हासिल हुई बड़ी सफलता। भारत अपने इस्तेमाल के पचासी फीसद तेल के लिए निर्यात पर निर्भर है, इसलिए भारत चाहता है कि तेल के व्यापार में रुपए के इस्तेमाल को बढ़ावा दिया जाए। इसके लिए सरकार ने कई कदम उठाए हैं और रुपए के अंतर्राष्ट्रीयकरण में शुरुआती सफलता मिलती भी दिख रही है। डॉट अधिकारियों ने कहा है कि भारत ने पहली बार संयुक्त अरब अमीरात से तेल खरीद के लिए रुपए का इस्तेमाल किया है। दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा तेल उपभोक्ता भारत स्थानीय मुद्रा में तेल की खरीद को बढ़ावा दे रहा ताकि वो अन्य तेल आपूर्तिकर्ताओं के साथ भी इस तरह का सौदा कर सके। भारत कच्चे तेल की खरीद के लिए तीन स्तरीय रणनीति अपना रहा है, जिसमें जितना हो सके सस्ता तेल खरीदना, आपूर्तिकर्ता देशों में विविधता लाना और रूसी तेल पर लगे 60 डॉलर प्रति बैरल के प्राइस कैप जैसे किसी भी अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों का उल्लंघन न करना शामिल है। भारत की इस तीन स्तरीय रणनीति ने अरबों डॉलर बचाने में मदद की है, क्योंकि रूस यूक्रेन युद्ध शुरू होने के बाद भारत ने रूस से सस्ता तेल खरीदना शुरू किया, जिससे भारी मुनाफा हुआ है। इसी के साथ ही भारत अब डॉलर की अदला-बदली में होने वाली लागत से बचने के लिए रुपए में व्यापार को बढ़ावा देना चाहता है। भारत ने जुलाई में UAE के साथ रुपए के निपटान के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया था और इसके तुरंत बाद इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने Abu Dhabi national oil company ADNOC से 10 लाख बैरल कच्चे तेल की खरीद के लिए भारतीय रुपए में भुगतान किया। डॉट भारत ने रूस से भी कुछ मात्रा में कच्चे तेल की खरीद के लिए रुपए का इस्तेमाल किया था। हालाँकि रूस के साथ रुपए में व्यापार को लेकर बात बहुत ज्यादा आगे नहीं बढ़ पाई। अधिकारियों का कहना है कि विदेशी व्यापार के लिए दशकों से अमेरिकी डॉलर ही इस्तेमाल होता आया है, लेकिन अब भारत डॉलर के इस्तेमाल को कम कर भारतीय रुपए में व्यापार को बढ़ावा देना चाहता है। डॉट कई देशों से सात रुपए में व्यापार करने की योजना। रुपए में विदेशी व्यापार को बढ़ावा देने के लिए भारत के केंद्रीय bank reserve bank of India ने पिछले साल से एक दर्जन से अधिक बैंकों को 18 देशों के साथ रुपए में ट्रेड सेटलमेंट की अनुमति दी है। इसके बाद से ही भारत, UAE और सऊदी अरब जैसे बड़े तेल निर्यातकों से रुपए में भुगतान लेने को कह रहा है। अधिकारियों ने समाचार एजेंसी पीटीआई से कहा, रुपए में व्यापार की पहली सफलता इस साल अगस्त में मिली जब आईओसी ने एडीएनओसी को रुपए में भुगतान किया। रातों रात नहीं हो सकता मुद्रा का अंतर्राष्ट्रीयकरण। अधिकारी ने कहा कि आने वाले वक्त में इस तरह की और भी डील हो सकती है।
उन्होंने कहा कि रुपए में व्यापार को लेकर कोई लक्ष्य निर्धारित नहीं किया जा सकता क्योंकि मुद्रा का अंतर्राष्ट्रीयकरण एक लंबी प्रक्रिया है, जो रातों रात नहीं हो सकती। डॉट एक अधिकारी ने कहा, हमें इस बात का ध्यान रखना होगा कि इससे रुपए में ट्रेड सेटलमेंट लागत में वृद्धि न हो और यह व्यापार के लिए किसी भी तरह से हानिकारक न हो। एक अन्य अधिकारी का कहना है, जब हम छोटा मोटा व्यापार कर रहे हों तब तो रुपए में व्यापार में कोई दिक्कत पेश नहीं आती, लेकिन जब हमें लाखों डॉलर का तेल खरीदना हो तब रुपए में भुगतान में दिक्कत है। अधिकारियों का कहना है कि रुपए का अंतर्राष्ट्रीयकरण डॉलर की मांग को कम करने में मदद करेगा और डॉलर के उतार चढ़ाव का भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभाव भी कम होगा।